नमस्कार, City Post Live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष, आपके लिए एक बड़ी खबर लेकर आया हूं। ये खबर राजनीतिक गलियारे से है। आपको पता है कि Sharad yadav आज राँची पहुंचे थे, लालू यादव से उन्होंने मुलाकात की। लालू यादव के साथ काफ़ी देर तक उनकी बातचीत हुई। आपके मन में बात चल रही होगी कि आखिर लालू यादव से मिलने Sharad yadav क्यों गए, क्या मकसद था, कहीं लालू यादव और Sharad yadav मिलकर चुनावी रणनीति तो नहीं बना रहे हैं। तो आपका अंदाज़ा बिल्कुल सही है, Sharad yadav लालू के साथ मिलकर चुनावी रणनीति ही बना रहे हैं। लेकिन अभी इस मुलाकात का मकसद कुछ और है। मकसद ये है कि किसी तरह से upendra kushwaha के पार्टी के साथ महागठबंधन का अलायंस हो जाए। ये अलायंस तभी संभव है जब मनमाफिक सीटें मिल जाएंगी upendra kushwaha को। जिन सीटों पर वो लड़ना चाहते हैं वो सीटें लालू जी की पार्टी उनको दे दे। इस बातचीत को आगे बढ़ा रहे थे रालोसपा के नेता नागमणि। लगातार वो लालू यादव के संपर्क में थे, वो लालू यादव से राँची में जाकर मिले भी थे। upendra kushwaha खुद तेजस्वी यादव से मिले थे, जिसको लेकर काफ़ी चर्चा हुई थी और एनडीए में काफ़ी खलबली भी मची थी, लेकिन बात नहीं बन पा रही थी। तो एक तरफ एनडीए के खिलाफ उन्होंने मोर्चा खोल दिया है upendra kushwaha ने एनडीए में रहते हुए, यानी पहले तो नीतीश कुमार ही उनके निशाने पर थे, लेकिन अब तो नीतीश कुमार के साथ साथ नरेंद्र मोदी भी उनके निशाने पर आ गए हैं। उन्होंने कहा कि जिस सरकार में वो काम कर रहे हैं उस सरकार से जो उनको उम्मीदें थीं वो पूरी नहीं हुई हैं, यानी ये सरकार विफल साबित हुई है। राम मंदिर को लेकर भी उन्होंने सवाल उठा दिया है और कहा है कि किसी भी राजनीतिक दल को मंदिर मस्जिद बनाने से दूर रहना चाहिए, ये किसी राजनीतिक दल का काम नहीं है। जाहिर है कि upendra kushwaha ने अब बीजेपी और नीतीश कुमार दोनों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है, तो फिर कैसे रहेंगे वो एनडीए में, ये सबसे बड़ा सवाल है। ये सवाल आपके जहन में भी उठ रहा होगा। तो उसी बात के समाधान के लिए लालू यादव से मुलाकात करने Sharad yadav गए हैं। आपको पता है कि Sharad yadav से पहले भी upendra kushwaha मिले थे और चर्चा छिड़ी थी कि Sharad yadav की पार्टी का विलय रालोसपा में हो जाएगा, Sharad yadav पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हो जाएंगे और उनके नीचे upendra kushwaha रहेंगे। उनका काम होगा केवल दूसरे राजनीतिक दलों से गठजोड़ कराना, क्योंकि Sharad yadav अभी वनवास झेल रहे हैं, बहुत दिनों से राजनीतिक वनवास झेल रहे हैं। लेकिन upendra kushwaha की वजह से वो सेंटर स्टेज पर आ गए हैं और वो लगातार राहुल गांधी से संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कहा जा रहा था कि उनको लालू यादव पर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं है, न upendra kushwaha को और न Sharad yadav को। तो चाहते थे कि महागठबंधन में उनके जाने का जरिया राहुल गांधी बने, उनके जरिए महागठबंधन में घुसा जाए। लेकिन चुनाव में व्यस्त होने की वजह से राहुल गांधी ने अभी तक उनको समय ही नहीं दिया है, राहुल गांधी मिल ही नहीं पाए हैं। और इस बीच उनका लालू यादव से मिलने रांची पहुंच जाना इस बात का संकेत है कि बात जब नहीं बनी, राहुल गांधी से कोई मीटिंग नहीं फिक्स हो पाई, तो उपेन्द्र कुशवाहा के लिए sharad yadav लालू से मिलने गए हैं ताकि बात यहां बन जाए, क्योंकि जब तक लालू यादव फाइनल नहीं करेंगे, सीटों का बंटवारा महागठबंधन के साथ अंतिम रूप नहीं लेगा, तब तक upendra kushwaha कैसे छोड़ेंगे एनडीए को। तो उनके पास कोई रास्ता होना चाहिए। छोड़ देंगे तो फिर आरजेडी उनकी बात नहीं सुनेगी, आरजेडी की शर्तों पर उनको जाना पड़ेगा, तो जात भी गंवा दिया, भात भी नहीं मिला, वो वाली बात हो जाएगी। और इसी वजह से sharad yadav भाग्य विधाता बनने की भूमिका में हैं upendra kushwaha के। और सबसे खास बात यह है कि अब लालू यादव क्या फैसला लेते हैं, इस मुलाकात में बात कितनी दूर तक पहुंची है, क्या कुछ अंतिम फैसला हो पाया है, क्योंकि upendra kushwaha अभी भी इस्तीफा नहीं देंगे मंत्री पद से। अगर लालू यादव मान भी गए, सीटों का तालमेल हो भी गया अंदर खाने, तो भी अभी इस्तीफा नहीं देंगे, क्योंकि sharad yadav ने उन्हें सलाह दी है कि आप मंत्री पद पर बने रहिए और एनडीए और नीतीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खोले रहिए, ताकि बीजेपी आज ही जाकर आपको पार्टी से निकाल दे, मंत्री परिषद एनडीए से निकाल दे और मंत्री पद से बर्खास्त कर दे, ताकि उसका फायदा मिलेगा, सहानुभूति मिलेगी। लोग कहेंगे कि एनडीए का की मदद की upendra kushwaha ने इतने दिनों तक उनके साथ रहे, पीएम को पीएम बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाई, जैसा कि upendra kushwaha कहते रहे हैं, और उनको दूध की मक्खी तरह निकालकर बीजेपी ने बाहर कर दिया। तो ये शहीद होना चाहते हैं, इसलिए इस्तीफा नहीं देना चाहते हैं। तो अब देखिए क्या होता है, लालू यादव से बातचीत बनेगी तभी बात आगे बढ़ेगी। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।